mobile par aane wale ad को हम किस तरीके से बंद कर सकते हैं। जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, हमारे पास एक पेमेंट का मैसेज आया और उसके बाद यहाँ पर तुरंत ऐड आने लगा। अगर ये मैसेज हमारे पास बाई चांस मान लीजिए नहीं भी आता, कोई ज़रूरी नहीं है कि ये मैसेज हमारे पास आए तभी ये चीज़ हमारे पास शो हो, ठीक है। अभी देखिए मैं इसका एक स्क्रीनशॉट ले लेता हूँ और यहाँ पर इसको कट करता हूँ। तो जैसे कट करूँगा तो इसके साथ हमारा मैसेज भी चला जाएगा और साथ में वो भी चला जाएगा। और कई बार हम कोई एप्लीकेशन प्ले करेंगे तो उसके अंदर भी हमें इस तरह का जो ऐड है वो यहाँ पर दिखाई देता है। तो आखिरकार इस ऐड को हम किस प्रकार से हटा सकते हैं, क्योंकि ये हमारे लिए बहुत ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि इस तरह के ऐड हमारे डिस्प्ले के ऊपर शो होते रहते हैं। तो कैसे करना है आपको मैं बताता हूँ। सबसे पहले आपको देखिए, इसके लिए आपको अपने क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना पड़ेगा, जो भी आप क्रोम ब्राउज़र यूज करते हैं। थ्री डॉट पे क्लिक करिएगा, आपको इस तरीके का पेज दिखाई देगा। अब यहाँ पर आप सभी लोग ना सेटिंग के ऊपर क्लिक कर दीजिएगा और यहाँ पर आपकी जीमेल आईडी भी दिखाई देगी। तो यहाँ पर आप सेटिंग पे क्लिक कर दीजिएगा, मैंने जीमेल आईडी ऊपर हाइड करके रखी हुई है। और उसके बाद यहाँ पर आप जब नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पर और भी चीज़ें मिल जाती हैं, प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी, उसके बाद यहाँ पर प्राइवेसी और यहाँ पर आपको देखिए पेमेंट मेथड, और भी यहाँ पर एक्सेसिबिलिटी साइड, और यहाँ पर कार्य काफ़ी सारी चीज़ें आपको दिख जाती हैं। तो यहाँ पर आपको देखिए सबसे पहले ना यहाँ पर आपको आना है अपने ऊपर में, और यहाँ पर आपको देखिए प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी दिखेंगे, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पर क्लियर ब्राउज़र डाटा लिखा हुआ है, आप इसके ऊपर क्लिक करके और यहाँ पर जितनी भी कुकिंग्स हैं उन सभी को आप लोग इस तरीके से क्लियर कर दीजिएगा। अब देखिए यहाँ पर हमने इसको क्लियर कर दिया है। अब जैसे ही हम इसको क्लियर करेंगे, अब यहाँ पर ओके के लिए हमें बोल रहा है तो ओके हो गया। अब इसके बाद यहाँ पर देखिए थर्ड पार्टी की जो कुकिंग है इसको भी हमें यहाँ पर इसी प्रकार से ब्लॉक करना पड़ेगा। जैसे कि देखिए थर्ड पार्टी कुकिंग अभी अलाउ है तो यहाँ पर हम इसको ब्लॉक कर देंगे। और ब्लॉक करने के बाद आपको यहाँ से बैक कर लेना है और यहाँ पर आपको मोर सेटिंग मिल जाती है, इसके अंदर आपको एक टॉपिक के अंदर आना है, इसको ऑफ कर देना है बस। उसके बाद यहाँ पर टॉपिक एंड ब्लॉक्ड है, ये आपका ऑलरेडी ब्लॉक रहेगा। और बस इसके बाद आपको इतना सा काम करना है। और इसके लिए आपको और भी एक चीज़ बताता हूँ, वो भी आपको फॉलो करनी पड़ेंगी, जो कि ये सारी चीज़ें हमारी यहाँ पर हो गई, सेफ ब्राउजिंग हो गई और सेफ ब्राउजिंग नो प्रोटेक्शन कर देंगे। और यहाँ पर इसको यहाँ पर प्रोटेक्शन असिस्टेंट, हाँ इसको यहीं रहने देंगे। और यहाँ पर एरो पे क्लिक करके इसको हम यहाँ पर जो ऑफ है इसको ऑन कर देंगे। ऑन करने के बाद यहाँ पर आप करेंगे क्या, यहाँ पर हम आएंगे अपने मोबाइल के सेटिंग के अंदर। जैसे हम मोबाइल के सेटिंग के अंदर आएंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ पर आपको ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। ऐप मैनेजमेंट के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप सभी को क्रोम ब्राउज़र को सेलेक्ट करना है। और क्रोम ब्राउज़र को सेलेक्ट करने के बाद डाटा यूज में आना है। और यहाँ पर आपको बैकग्राउंड डाटा की जो भी यहाँ पर लिमिटेड है इसको आपको ऑफ करके रखना है, ठीक है। और यहाँ पर आपको बैकग्राउंड डाटा ऑफ करके रखना है। उसके बाद यहाँ पर आपको आना है स्टोरेज में और यहाँ पर आपको मैनेज स्टोरेज में आना है। यहाँ पर आपको पूरा मैनेज कर लेना है और इसको फोर स्टॉप करके फ्री स्पेस यूपी वाला करके आपको बैक करके छोड़ देना है बस। इसके बाद आपके मोबाइल के ऊपर दोबारा ऐड देखने के लिए नहीं मिलेंगे। और अगर मिलते हैं तो आप हमें इंस्टाग्राम के ऊपर भी फॉलो कर सकते हैं। और जय हिंद, जय भारत।